हिमाचल प्रदेश चिकित्सक संघ सरकार के एनपीएस पर लगे कर्मचारियों का एम्प्लॉयर द्वारा देय 14 प्रतिशत एनपीएस फंड को कर्मचारी की प्रति माह आय में दिखाना और उस पर इनकम टैक्स वसूलने की घोर निंदा करता है और इसका पुरजोर विरोध भी करता है। हिमाचल प्रदेश चिकित्सक संघ के प्रदेश महासचिव डॉक्टर पुष्पेंद्र ने कहा कि यह दिखाता है कि प्रदेश सरकार कर्मचारियों के प्रति कितनी गंभीर है। पहले तो चिकित्सकों को मात्र 26,250 के कॉन्ट्रैक्ट पर रखा जा रहा है और पूरे प्रदेश के कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को मिलने वाला 150 प्रतिशत ग्रेड पे को भी चिकित्सकों को नहीं दिया जा रहा है। लेकिन इस बार फिर जोर का झटका धीरे से देते हुए इस बार सभी सरकारी कर्मचारी जो कि एनपीएस के तहत आते हैं को लूटने में सरकार ने काम शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि सरकार ने जबरदस्ती एम्प्लॉयर फंड पर इनकम टैक्स वसूला जा रहा है और वो भी अचानक एक साथ फरवरी के वेतन के साथ। उन्होंने कहा कि सबसे बड़ी हास्यास्पद बात यह है कि हर सरकारी कर्मचारी उस आय पर टैक्स देने पर मजबूर है जो आय कभी उसके हाथ में आई ही नहीं है। उन्होंने कहा कि एनपीएस के तहत जो सरकारी कर्मचारी आते हैं, रिटायरमेंट के बाद अपने एनपीएस फंड का केवल मात्र 50 प्रतिशत ही निकाल सकते हैं और बाकी पैसा वैसे का वैसा रहता है जिसके हिसाब से कर्मचारी को पेंशन मिलती है। उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश चिकित्सक संघ प्रदेश के सभी अन्य कर्मचारी संघों के साथ इस मुद्दे पर कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है और सरकार को ये चेतावनी देता है कि पहले तो सरकार पुरानी पेंशन बहाल नहीं कर रही है और दूसरा, हर दिन कोई नया तुगलकी फरमान जारी करके कर्मचारियों के हितों से खिलवाड़ कर रही है और इस बार का ये कदम जबरदस्ती अंग्रेजों की तरह लगान वसूलने वाला है। उन्होंने सरकार से अनुरोध करते हुए कहा कि जल्द से जल्द इस आदेश को वापस लिया जाए ताकि प्रदेश के लाखों कर्मचारियों को इसमें राहत मिल सके। डॉक्टर पुष्पेंद्र वर्मा ने कहा कि आय जो कभी कर्मचारियों के हाथ नहीं आती है उस पर टैक्स लेना गलत है और सरकार को अपनी गलती को मानकर इसे वापस लेना चाहिए।
ये जो एम्प्लॉयर द्वारा जो एनपीएस फंड में जो कंट्रीब्यूशन करी जाती है एनपीएस के अंडर जो हमारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ आते हैं, उसके ऊपर टैक्स लगाना और वो भी एक मुश्त फरवरी के महीने में ही सारा का सारा टैक्स, वो एक वैसा हो गया जैसे कंगाली में आटा गीला करना। एक तरफ तो एनपीएस कर्मचारी पुरानी पेंशन बहाली की मांग कर रहे हैं तो दूसरी सर, दूसरी तरफ सरकार पीठ थपथपा रही थी कि हमने 10 प्रतिशत से 14 प्रतिशत कर दी है जो एनपीएस के लिए कंट्रीब्यूशन है एम्प्लॉयर की। तो अब उस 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 अगर इतनी ही पीठ थपथपानी है तो हम सरकार से ये पूछना चाहते हैं कि उस एम्प्लॉयर फंड पे फिर टैक्स क्यों वसूला जा रहा है और वो भी एक मुश्त फरवरी में क्यों वसूला जा रहा है? इससे क्या है कि अगर सरकारी कर्मचारी चाहे वो क्लास टू है, थ्री है, वन है, सब पे पाँच सौ रुपये से लेके पंद्रह सौ रुपये टैक्स की मार पड़ रही है और वो उस आय पे पड़ रही है जो कभी सरकारी कर्मचारी को ना मिली है, ना मिलेगी, ना ही आगे मिलेगी। क्योंकि जैसा कि आपको सर्वविदित है कि एनपीएस में जो सरकारी कर्मचारी रिटायर होगा, रिटायर होने के बाद उसको उस फंड का 50 प्रतिशत ही एक मुश्त मिलेगा और बाकी पचास प्रतिशत के हिसाब से पेंशन बनाई जाती है। तो सरकार अब उस एनपीएस फंड से पे भी टैक्स लगा के जो है हमारे कर्मचारियों को जो है वो तंग कर रही है। अगर हम अपने चिकित्सकों की बात करें तो एक एक तरफ तो उनको छब्बीस हज़ार दो सौ पचास दे रही है और बड़ी बात कि हमारे जो नए यंग जो डॉक्टर्स लगे थे छब्बीस हज़ार दो सौ पचास पे कोविड में ड्यूटी दी जिन्होंने मेडिकल कॉलेजेस में, उनको डेढ़ डेढ़ महीने से अभी तनख्वाह ही नहीं मिली है। सरकार यही स्पष्ट नहीं कर पा रही है कि उनको तनख्वाह किधर से देनी है। तो ये तो हालत है। इसलिए सर, हमारा जो संघ है वो बाकी अन्य सरकारी कर्मचारी संघों के साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ा है और एनपीएस कर्मचारियों की इस आवाज़ को बुलंद करने में हम किसी तरह भी कोई कसर नहीं।